Friends, welcome to my new video और आप देख रहे हैं information by abhishek और मैं हूं आपका इन्फॉर्मेशन एक्सपर्ट। हम आपके लिए लाते हैं नर्सिंग से जुड़ी सभी तरह की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए please press the bell button. Notification से जुड़ी पीडीएफ देते हैं हम अपने telegram channel information by abhishek पर। अगर वो आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहाँ से जाके ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो vacancy है वो चाचा नेहरू बाल चिकित्सालय दिल्ली की तरफ से रहने वाली है। Application are invited for a walk-in interview for the post of a staff nurse is an ICMR funded research project. ये ICMR का रिसर्च प्रोजेक्ट है। इस vacancy के लिए आपका वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना होगा। इंटरव्यू जो आपका कंडक्ट होगा वो होगा fifteenth of June 2023 between 11 A M to 12 noon. तो 11 बजे से सुबह 11 बजे से दोपहर 12 बजे के बीच में आपको पहुंचना हो, आपका इंटरव्यू होगा। आपको पहुंचना हो कॉन्फ्रेंस रूम ऑफ चाचा नेहरू बाल चिकित्सालय दिल्ली। तो आप समय से पहुंचिएगा। आप पूरी जानकारी के लिए अभी हमारे साथ बने रहें क्योंकि आपको और जल्दी पहुंचना होगा। तो पहले हम देख लेते हैं इसमें अपॉर्चुनिटी staff nurse के लिए क्या दे रखी है। इसमें एक पोस्ट है staff nurse के लिए। सैलरी जो ये देंगे वो रहेगी 31,500 per month. BSc nursing and GNM candidate आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडियन नर्सिंग काउंसिल और स्टेट नर्सिंग काउंसिल के साथ आप रजिस्टर्ड होने चाहिए। जीएनएम कैंडिडेट आपको मिनिमम 1 ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन देख लेते हैं हम लोग। आप prior experience of working at least for a year in a funded research project का, तो आपको पहले से ही एक रिसर्च प्रोजेक्ट का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस मिलेगी। आपको नॉलेज होनी चाहिए बेसिक कंप्यूटर वर्क की, like Microsoft Word, Excel, PowerPoint and E T C. Maximum age limit इसमें 30 ईयर्स दे रखी है। ये जो प्रोजेक्ट है वो initially period of 1 year के लिए रहेगा। इसको एक्सटेंडेड किया जा सकेगा according to the satisfactory performance, जो कि एक साल और आपका बढ़ा दिया जाएगा, यानी 2 साल का मैक्सिमम इसमें टेन्योर रहेगा। रिपोर्टिंग टाइम आपका जो रहेगा वेन्यू पर वो सुबह 9 बजे का रहेगा। आपको वहाँ पर समय से पहुँचना है और वहाँ पर जाकर आपको एक एप्लीकेशन फॉर्मेट ये देंगे तो आपको वो फिल करना है और ऑन the spot आपको वो सबमिट करना है। 10:30 ए एम इसका लास्ट टाइम होगा सबमिशन का। तो आप कोशिश करिएगा कि आप समय से पहुँचें और जल्द से जल्द आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर कर वहाँ पर सबमिट कर दें। आप आफ्टर 10:30 ए एम अगर इनके पास एप्लीकेशन फॉर्म रिसीव होता है तो वो उसको कंसिडर नहीं करेंगे। तो आपको समय से पहुंचना है और जल्द से जल्द फिल कर कर अपने फॉर्म को ऑन द स्पॉट सबमिट करना है। अगर मोर देन 20 कैंडिडेट से ज़्यादा अगर वहाँ पर होते हैं तो उस सिनेरियो में आपका रिटन टेस्ट ये कंडक्ट कराएंगे और उसमें से ये शॉर्टलिस्ट करेंगे टॉप टेन कैंडिडेट्स को फॉर द इंटरव्यू। आपको अपने साथ लेकर जाने होंगे अपने all original documents in support of age, essential qualification, desirable qualification, marksheet and degree certificate with one set of self-attested copies of the same. यानी आपको इन सारे डॉक्यूमेंट्स की अपने साथ जेरोक्स कॉपी भी लेकर जानी होगी जो कि सेल्फ अटेस्टेड हो, और अपने साथ लेकर जाने होंगे two recent passport size colour photographs. आपको किसी भी तरह का टी ए डी ए ये पेड नहीं करेंगे फॉर अटेंडिंग द इंटरव्यू और ज्वाइनिंग द पोस्ट। आपको अपने करंट एम्प्लॉयर से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेकर जाना है। बेसिकली इसमें जो लिखा हुआ है टर्म्स एंड कंडीशन में सीरियल नंबर सेवन पर, candidates already in a government service shall submit no objection certificate from the present employer at the time of interview. तो इंटरव्यू के वक्त आपको जो अपने नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेकर जाना है, बेसिकली ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो हैं ये उनके लिए है। आई होप मेरे द्वारा दी हुई इन्फॉर्मेशन से आपको हेल्प मिली होगी, तो आप अभी से इसके लिए प्रिपेयर रहें और मेरी तरफ से आपको all the best and best of luck. Apply करने से पहले आप इनकी टर्म्स एंड कंडीशन अच्छे से रीड कर लीजिएगा। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे साथ कनेक्ट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।
Damita.